रोहित अपने माँ पापा के साथ इस नए जगर रहने आया था. रोहित अपने कमरे में अकेला सोता था. रात में उसे कही से अजीब सी आवाजे आने लगी. इतनी रात को ये कैसी आवाजे? उसने गैलरी से देखा तो सामने की बिल्डिंग से ये आवाजे आ रही थी मानो कोई स्कूल चल रही हो मन ही मनवह सोचने लगा अरे इतनी रात कौन सी स्कूल होती है सुबह उसने सारी बात अपने माँ पापा को बताई रोहित ने कोई बुरा सपना देख लिया होगा यह कहकर पापा ने उसे टाल दिया अगली रात रोहित को फिर से वही आवाजे सुनाई दी रोहित चुपके से उस जगह आया जहां से आवाजे आ रही थी और अंदर छाकने लगा अंदर का नजारा देख कर वो घबरा गया यह एक स्कूल था भूतो का स्कूल यहां हर रात भूत आते थे यहां रोहित वहाँ से भाग खड़ा हुआ लेकिन एक चुडैल उसे वहाँ से भागते हुए देख लेती है